प्यारे बच्चे, वर्तमान में अगर देखा जाए तो mensuration में यदि त्रिभुज से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है तो समबाहु त्रिभुज से संबंधित एक क्वेश्चन पूछता ही है। तो चलिए आज हम लोग सबसे पहले समबाहु त्रिभुज को पढ़ लेते हैं। सबसे पहले समबाहु त्रिभुज कहते हैं किसे, ठीक है। तो समबाहु त्रिभुज जो होता है वह क्या होता है, तो जिस त्रिभुज का प्रत्येक भुजा एक समान हो तो उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं। फिर से, जिस त्रिभुज की प्रत्येक भुजा एक समान हो तो उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं। अर्थात समबाहु त्रिभुज की जो सभी भुजाएं होती है वह एक समान होता है। जैसे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा कि समबाहु त्रिभुज एबीसी एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी प्रत्येक भुजा क्या है, एक समान है। जिसकी प्रत्येक भुजा क्या है, एक समान है। तीनों भुजा ए ए दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, ए ए दिया हुआ है, ठीक ना। उसके बाद देखिए, अगर पूछे आपको कि समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप होता है तीन गुने भुजा या थ्री ए। समबाहु त्रिभुज का परिमाप तीन गुने भुजा या थ्री ए। नेक्स्ट, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछे तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है root three by four into भुजा square, root three by four into A square या भुजा square, root three by four into A square, ठीक है। नेक्स्ट जो आपको याद रखना है, प्रॉपर्टीज में पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण जो है वह साठ डिग्री का होता है। समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है, तो साठ डिग्री का होता है। नेक्स्ट पूछा जाता है समबाहु त्रिभुज के अंतःवृत्त की त्रिज्या क्या होता है, तो अंतःवृत्त की त्रिज्या बराबर होता है ए बट्टा टू रूट थ्री। अंतःवृत्त की त्रिज्या बराबर ए बट्टा टू रूट थ्री। और समबाहु त्रिभुज में बाह्य वृत्त की त्रिज्या पूछे तो ए बट्टा रूट थ्री। देखिए समबाहु त्रिभुज में अंतःवृत्त की त्रिज्या पूछे तो हो जाएगा ए बट्टा टू रूट थ्री और बाह्य वृत्त की त्रिज्या पूछे तो ए बट्टा रूट थ्री। उसी में पूछा जाता है समबाहु त्रिभुज में बाह्य वृत्त की त्रिज्या और अंतःवृत्त की त्रिज्या का अनुपात क्या होगा, तो हो जाता है दो अनुपात एक, दो अनुपात एक, ठीक है। ये देख रहे हैं, निकाले हैं समबाहु त्रिभुज में बाह्य वृत्त की त्रिज्या और अंतःवृत्त की त्रिज्या का अनुपात जो होता है वह टू is to one होता है, अर्थात दो अनुपात एक होता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।